eligibility problem का सामना उन लोगों को करना पड़ता है जो नए नए youtube पर आते हैं, नया नया चैनल बनाते हैं और लाइव करना चाहते हैं। दोस्तों, जब लाइव करने जाते हैं तो हमें एक एलिजिबिलिटी का मैसेज मिलता है जिस पे कुछ इस तरीके का मैसेज दिखाई देता है जो साइड पे आपको स्क्रीनशॉट लगा हुआ दिखाई दे रहा है। तो इस प्रॉब्लम को आज हम सॉल्व करेंगे इसी वीडियो में दोस्तों। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना। आपको लाइव, सभी लोग लाइव करना चाहते हैं और लाइव करना भी चाहिए दोस्तों। लाइव करने से फ़ायदा होता है कि हमें लाइव से जाने से हमारे चैनल को ग्रोथ मिलती है और ऑडियंस हमसे कनेक्ट होती है और हमारा कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है। जो हम कैमरे के सामने नहीं बोल पाते हैं तो हमें जब लाइव जाते हैं तो हम लाइव जब अपने ऑडियंस से बात करते हैं, जो हमारी ऑडियंस हमारे लाइव पर आती है, तो हमें कॉन्फिडेंस आता है अंदर से कि हम बात कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें। और लाइव से अगर आप कोई भी अगर चैनल आपका मोनेटाइज है तब आप लाइव कर रहे हैं तो आपको उससे पैसे भी कमाने का जरिया मिलता है दोस्तों। उससे आपको सुपर चैट, सुपर thanks, तो उससे आपको कई सारे जरिया मिलते हैं। आप पेड प्रमोशन भी कर सकते हैं। तो इसलिए लाइव करना बहुत ही ज़रूरी होता है। वॉच टाइम भी बढ़ता है, सब्सक्राइबर भी बढ़ते हैं और कई सारी सेटिंग्स भी करनी होती हैं, तब जाकर के लाइव हमारा शुरू होता है। तो आज के वीडियो में मैं बताऊंगा कि youtube live stream को ऑन कब करता है। तो इसके लिए हमें इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना होगा और लास्ट तक देखने के लिए इस चैनल को आपको पहले से सब्सक्राइब करके रखना होगा, बेल आइकन को दबा लेना है, क्योंकि ऐसे इन्फॉर्मेशन वीडियो मैं लाता रहता हूँ आपके लिए। तो चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं live stream स्टार्ट करने से पहले कौन-कौन सी सेटिंग्स करनी पड़ती हैं और कौन-कौन सी ऐसी सेटिंग्स है जो बहुत ही हिडन होती हैं, छुपी हुई सेटिंग्स होती हैं, वो किसी को नहीं पता होती। वो सारी सेटिंग्स आज मैं बताने वाला हूं आपको, कहां से आपको कैसे कैसे करना है दोस्तों। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं इतना ही कहना चाहूँगा, मेरा नाम है गोलू कुशवाहा, आप देख रहे हैं tech basket दोस्तों। तो चलते हैं, आपको मोबाइल की स्क्रीन पर ले चलते हैं। आज मेरा एक फ़ोन है, दूसरा फ़ोन, उस पर हम आपको दिखाएंगे कि किस तरीके से live stream शुरुआत करते हैं जब नया चैनल बनाते हैं, क्योंकि इसमें मैंने नया चैनल बनाया हुआ है और आपको एकदम शुरुआत से दिखाएंगे और शुरुआत से बताएंगे किस तरीके से सेटिंग करनी है। तो सबसे पहले हम इसका स्क्रीन रिकॉर्डर ऑन कर देते हैं। स्क्रीन रिकॉर्डर ऑन करने के बाद सिंपली हमें क्या करना है, अपने YouTube को प्ले स्टोर से अपडेट कर लेना है। जैसे ही हम अपडेट कर लेंगे तो हमारा अपडेट हो जाएगा, तो जो नया फीचर्स आया होगा वो सारा दिखाई देगा। तो चलते हैं, सिंपली इसको अपडेट कर लेते हैं। तो हम जैसे ही आप प्ले स्टोर पे जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे प्ले स्टोर का ऑप्शन आ गया, यहाँ पे अपडेट मांग रहा है, तो इसको अपडेट कर, आप लोगों को भी अपडेट अगर मांग रहा हो तो उसको भी अपडेट कर लेना है। तो यहाँ से सिंपली इसको अपडेट कर देंगे। अपडेट करने के बाद यहाँ पे जाएंगे और इसको अपडेट करेंगे।
अपडेट करने के बाद जैसे ये अपडेट होता है, सिंपली हम तुम आपको यूट्यूब पर लेकर चलेंगे और वहाँ से हम लाइव पर जाएंगे और लाइव पर जाने के बाद आपको दिखाते हैं कि लाइव स्ट्रीम करने से पहले हमें कौन सा मैसेज दिखाई देता है। एलिजिबिलिटी का मैसेज जो दिखाई देता है वो सबसे बड़ी समस्या इस समय बनी हुई है नए यूट्यूबर के लिए, नए क्रिएटर के लिए, जो नया नया आता है उसके लिए। तो उसमें कौन कौन सी रिक्वायरमेंट होती है उनको पहले हम जान लेंगे, तभी हम लाइव स्ट्रीम कर पाएंगे। तो इसको जैसे ही ये अपलोड, ये अपडेट होता है, अब आपको दिखाते हैं कि यहाँ पे देख सकते हैं ये हंड्रेड परसेंट हो चुका है, ये अपडेट हो चुका है। यहाँ पे जैसे ही ओपन का ऑप्शन आएगा हम ओपन करके आपको दिखाते हैं और दिखाने के बाद इंस्टॉलेशन हो रही है। फिर सिंपल सा आपको समझाएंगे किस तरीके। इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करिएगा, क्योंकि पहले भी मैंने कई सारे वीडियो बना रखे हैं, लेकिन फिर भी मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि मेरा लाइव नहीं चल रहा है। लेकिन मैंने इतने सारे वीडियो पहले से बना रखे हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से समझा रखा है कि अगर आप लोग पूरा वीडियो देख लें तो आपको समझ में आ जाएगा कि लाइव स्ट्रीम कैसे कर, करते हैं और कैसे स्टार्ट होगा, कैसे eligibility problem को हटाया जाएगा। और सिंपली अगर आपके सब्सक्राइबर भी कंप्लीट नहीं हुए हैं, अगर 50 सब्सक्राइबर कंप्लीट नहीं हुए हैं, फिर भी आप लाइव स्ट्रीम करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। आप कैसे कर पाएंगे वो भी वीडियो मैंने डाल रखा है, तो वो आपको एंड स्क्रीन पे मिल जाएगा, आई बटन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना, लास्ट में उस वीडियो को ज़रूर देख लेना, जिससे आपको जीरो सब्सक्राइबर, यानी अगर आपके 12 सब्सक्राइबर, 10 सब्सक्राइबर, 15, 50 से कम सब्सक्राइबर हैं, फिर भी आप लाइव स्ट्रीम कर पाएंगे। तो सिंपली देख सकते हैं यहाँ पे ये इंस्टॉल हो चुका है, इसको हम ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे सिंपल ये हमारा यूट्यूब का पेज खुलकर आ गया है। यूट्यूब का पेज खुलने के बाद नीचे प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे प्लस का आइकन, नीचे यहाँ पे हमें चार ऑप्शन मिल रहे हैं, create a short, upload a video, go live. तो हम गो लाइव पे चले जाते हैं और जैसे ही हम गो लाइव पे जाएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें इस तरीके का कुछ ऑप्शन मिल रहा है। ये देख सकते हैं यहाँ पे मिल रहा है कि ये कह रहा है try creating more shorts to reach 50 subscriber and unlock live streaming. कह रहा है कि आप जल्दी से जल्दी अपने चैनल पर शॉर्ट्स वीडियो क्रिएट कीजिए जिससे आपके 50 सब्सक्राइबर जल्दी से कंप्लीट हो जाएं और आपकी लाइव स्ट्रीमिंग जो है लॉक है उसको अनलॉक कर दिया जाए। तो 50 सब्सक्राइबर जब तक नहीं होंगे आपके चैनल पर तब तक आपका लाइव स्ट्रीम अनलॉक नहीं होगा। पहला पॉइंट ये है कि आपके चैनल पर 50 सब्सक्राइबर होना चाहिए, समझे। इसके बाद नीचे देखते हैं लर्न मोर पे जाते हैं और यहाँ पे रिक्वायरमेंट आपको दिखाते हैं कौन-कौन सी रिक्वायरमेंट है। सिंपली समझना इस चीज़ को। देख सकते हैं यहाँ पे हमें कुछ इस तरीके का दिखाई दे रहा है। यहाँ पे हमें पांच रिक्वायरमेंट साफ-साफ नज़र आ रही हैं जो लाइव स्ट्रीम की रिक्वायरमेंट है। तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये देख सकते हैं सबसे पहला एटलीस्ट फिफ्टी सब्सक्राइबर, तो आपको पचास सब्सक्राइबर कंप्लीट करने होंगे। दूसरा नंबर, आपकी लाइव स्ट्रीमिंग रिस्ट्रिक्शन नहीं होनी चाहिए, कोई भी आपके चैनल पर 90 डेज से पहले अंदर कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं होनी चाहिए, कॉपीराइट क्लेम नहीं होना चाहिए, एज रिस्ट्रिक्शन, कोई भी ऐसा जो यूट्यूब की गाइडलाइन के विरोध में हो, ऐसा कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं लगा होना चाहिए जिससे आपका चैनल पे लाइव स्ट्रीमिंग बंद कर दी जाती है, यूट्यूब बंद कर देता है। आपके चैनल से 90 डेज़ बाद ही रिस्ट्रिक्शन हटती है, तभी आप लाइव स्ट्रीम चला सकते हैं। सिंपली उसके बाद तीसरा नंबर आता है वेरीफाई योर चैनल. ये सबसे इम्पोर्टेंट है, आपको अपने चैनल को बनाते समय अपने चैनल को ज़रूर वेरीफाई करना है। वेरीफाई कैसे करते हैं उसका भी वीडियो मैंने बना रखा है, आप चैनल पर जा कर के देख सकते हैं अगर नहीं देखा है अभी तक। इसीलिए कहता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं पहले से पहले लाता रहता हूँ आपके लिए। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें, आपको इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलते रहेंगे। तो यहाँ पे वेरीफाई करना है आपको, अपने मोबाइल को मोबाइल नंबर से अपने चैनल को वेरीफाई कर लेना है। उसके बाद गूगल पे जाके सारी सेटिंग्स यूट्यूब की अगर नहीं की हुई है, जब यूट्यूब चैनल बनाते हैं तो वहाँ पे सेटिंग्स करनी होती हैं, उसका भी वीडियो चैनल पे मिल जाएगा। वहाँ से देखिए जाकर कौन कौन सी सेटिंग्स करनी है, अगर की है फिर भी चेक कर लीजिए अगर ये सेटिंग्स नहीं हुई है तो सिंपली तो वहाँ से वेरीफाई कर लेना है। आपको टू स्टेप वेरिफिकेशन भी कर लेना है। ये सारी सेटिंग्स करनी बहुत ही ज़रूरी होती हैं। इसके बाद जब आप नया चैनल बनाते हैं, जब ये सारी चीज़ें कंप्लीट हो जाती हैं, आपके पचास सब्सक्राइबर, चैनल वेरीफाई हो जाता है मोबाइल नंबर से, कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं लगा होता है, तब आपका नया चैनल जो है वो तीन महीने पुराना होना चाहिए। सिंपल सा तीन महीने पुराना चैनल होना चाहिए, पचास सब्सक्राइबर होने चाहिए, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं लगी होनी चाहिए, वेरीफाई होना चाहिए नंबर से। और उसके बाद जब आप लाइव स्ट्रीम करने जाएंगे तब आपको एक मैसेज मिलेगा twenty four hours before you can start your live stream. तो वहाँ पे ट्वेंटी फोर आवर्स को आपको इंतज़ार करना है, उसके बाद चौबीस घंटे बाद आपकी लाइव स्ट्रीमिंग ऑन हो जाएगी। तो समझ में आ गया होगा आपको। अब चलते हैं कि आपको बताते हैं कि अगर आपके चैनल पर कोई भी सब्सक्राइबर ज़्यादा नहीं है, आपने ये सारी रिक्वायरमेंट, लेकिन यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट जो है वेरीफाई और चैनल वेरीफाई आपको कर लेना है, तभी आप ये भी कर पाएंगे। अब मैं एक चीज़ और बताने जा रहा हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, उसको ध्यान से समझना। आपको सीधे क्या करना है, गूगल पे जाना है। दोस्तों आपको गूगल क्रोम पर जाना है और अपने चैनल को ओपन कर लेना है। जैसा कि आपका चैनल कोई भी है, नया चैनल है, आपके सब्सक्राइबर कंप्लीट नहीं है, फिफ्टी सब्सक्राइबर नहीं हुए हैं, तो कोई भी दिक्कत नहीं। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप, इस चैनल को मैं दिखा रहा हूँ आपको, यहाँ पे देख सकते हैं दो सब्सक्राइबर हैं, मात्र दो सब्सक्राइबर हैं और एक वीडियो अभी तक अपलोड। ये नया चैनल मैंने आपके लिए बनाया था कि आपको कौन-कौन सी सेटिंग्स करनी है उसको ध्यान रखना। तो मैं बताता हूँ अभी कि कैसे करना है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे नीचे लिखा आ रहा है कस्टमाइज चैनल, इस पर कस्टमाइज चैनल कर देंगे। और कस्टमाइज चैनल के बाद गेट the app बता रहा है, ये यूट्यूब वाई टी स्टूडियो पे खुलेगा जाके। तो यहाँ पे अपडेट मांग रहा है, इसको अपडेट कर लेते हैं। अपडेट करने के बाद आपसे मिलते हैं दोस्तों। सिंपली देख सकते हैं इस तरीके से जब से हम कस्टमाइज चैनल करेंगे तो यहाँ पे इस तरीके का खुल के आएगा। तो नीचे यहाँ पे जाएंगे, देख सकते हैं यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन बन के आ रहा है, यहाँ पे ये देख सकते हैं।
यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन बन के आ रहा है, इस पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का पेज खुल के आएगा, यहाँ पे सेटिंग्स आएंगे। ध्यान से समझना, यहीं से आपको टू स्टेप वेरिफिकेशन करना है, अपने चैनल को वेरीफाई करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं नीचे लिख कर आ रहा है चैनल, चैनल पे क्लिक करेंगे और चैनल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं बेसिक इन्फॉर्मेशन, एडवांस सेटिंग्स और फीचर एलिजिबिलिटी। तो यहाँ पे फीचर एलिजिबिलिटी पे जाना है और यहाँ पे देख सकते हैं ये है सबसे बड़ा चैनल का एलिजिबिलिटी। यहाँ पे देख सकते हैं स्टैंडर्ड फीचर, ये तीनों आपको ऑन कर लेने हैं सिंपली, ये, ये और ये, ये तीनों आपको ऑन करने हैं, तभी आपके चैनल पर लाइव स्ट्रीमिंग हो पाएगी। यहाँ पे देखिए ये सेकंड नंबर जो है, यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, ध्यान से समझना। ये देखिए video longer than 15 minute, custom thumbnail, live streaming. अगर आप मोबाइल नंबर को वेरीफाई नहीं करते हैं तो आप अपने वीडियो को 15 मिनट से ज़्यादा का वीडियो नहीं बना सकते अपने चैनल पर, और थंबनेल कस्टम नहीं कर सकते, अच्छे से थंबनेल नहीं लगा सकते। कोई भी थंबनेल आप बना करके जैसे सभी लोग लगाते हैं वो लगा नहीं सकते आप अपने चैनल पर, और लाइव स्ट्रीमिंग नहीं कर सकते। इस वजह से यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे दिया गया है वेरीफाई your phone number, जैसा कि मैंने पहले से कर रखा है। यहाँ पे देखिए ग्रीन कलर से टिक का निशान लगा हुआ है, तो मैंने कर रखा है। तो यहीं से आपको करना है, गूगल क्रोम पर आकर के ये स्टेप को फॉलो करना है दोस्तों। तो इनको ज़रूर कर लेना है आपको। इसके बाद आपका लाइव स्ट्रीमिंग ऑन हो जाएगा और आप सारे चीज़ें कर पाएंगे। तो समझ गए होंगे कि क्या-क्या करना है दोस्तों। बस यही मैं बताना चाहता था कि आप सिंपली समझे, सीखें, पूरा वीडियो देखा करें, तभी समझ में आएगा कि कौन-कौन से स्टेप को फॉलो करना है, तब आपकी लाइव स्ट्रीमिंग हो पाएगी। तो सिंपली आपको ये सारी चीज़ें कर ले। होप दोस्तों कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। आप लाइव स्ट्रीम जो eligibility problem आ रही है उसको सॉल्व कर पाएंगे। ये सारे जितने भी रिक्वायरमेंट मैंने बताए हैं इनको अगर आप पूरे कर लेते हैं तो आप लाइव स्ट्रीम जरूर कर पाएंगे। अगर फिर भी कोई दिक्कत, कोई समस्या आती है तो आप हमें इंस्टाग्राम आईडी पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, वहाँ पे जा कर के जल्दी से हमारे इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो करें और कमेंट करके हमें ज़रूर बताना कि आप इस वीडियो से कुछ सीख पाए लाइव स्ट्रीम करना, या कोई दिक्कत या कोई प्रॉब्लम आए तो वो मुझे बता देना। और ये भी ज़रूर हमें बता दिया करें कि अगला टॉपिक, अगला वीडियो किस टॉपिक पर लेकर आऊँ जिससे आपकी हेल्प हो सके। तो फिर मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, टाटा, बाय बाय दोस्तों।